है कि चैनल ने सब्सक्राइब कर दियो, लाइक कर दियो और दर्शक जमा भुलक्कड़ हो रहे हैं, सब्सक्राइब करना ही भूल जाए हैं।
हर रोज गिरकर भी उठ खड़े हैं। अर्ज किया है, हर रोज गिरकर भी उठ खड़े हैं, ऐ जिंदगी देख जो आज भी मुकम्मल खड़े हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं haryanachetnanews और मैं हूं आपका दोस्त पुराना अशोक गुराना फ्रॉम हरियाणा। साथियों, कार्यक्रम युवा बने सितारे में हर बार हम ऐसे स्टार को लेकर आते हैं जो एक प्रेरणा का स्रोत है, जिसकी समाज में इंस्पायरेशन जाती है। तो आज हमारे साथ ऐसे ही स्टार हैं जिनके कंधों पर सीधे दो दो स्टार लगे हैं और हमारे साथ हैं ajaysindhu जी, जो डायरेक्ट सब इंस्पेक्टर भर्ती हुए हैं आईटीबी में, इंडियन तिब्बत बॉर्डर पुलिस में, पुलिस फोर्स में।
पुलिस फोर्स।
तो ये युवाओं के लिए एक इंस्पायरेशन है, एक प्रेरणा का स्रोत है, क्योंकि ये एक सामान्य स्तर से उठे हैं, बिल्कुल सामान्य स्तर से इन्होंने बहुत मेहनत की है। आजकल हम देखते हैं जो युवा साथी हैं, भाई बहन, वो काफ़ी मेहनत करते हैं, वो चाहे एच एस सी की हो चाहे एस एस सी की हो, और थोड़ी बहुत सफलता मिले या ना मिले और डिमोरलाइज हो जाते हैं थोड़ा असफल होने के बाद और फिर छोड़ देते हैं। तो बार बार यानी कि असफलता सफलता की एक सीढ़ी है। इसी को मद्देनजर रखते हुए हम ये जो कार्यक्रम चला था युवा बने सितारे, इसमें हम लेकर आते हैं ऐसे स्टार को जो आपके लिए प्रेरणा स्रोत हैं। तो आइए इनसे मिलते हैं और जानते हैं कि इनकी पृष्ठभूमि क्या है, किस प्रकार इन्होंने मेहनत की और उन्हें क्या क्या इनकी क्वालिफिकेशन है, किस प्रकार से ये ऊपर उठे हैं, कहाँ से इन्होंने मतलब प्रेरणा मिली। स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम युवा बने सितारे में अजय जी।
धन्यवाद जी।
तो बताइए आप किस प्रकार से कित मतलब उठे, कहाँ से आपने मेहनत की और यहाँ तक पहुँचे।
सबसे पहले तो जब मैंने अपनी प्लस टू की उसके बाद सपना था कि एक अच्छा इंजीनियर बने और ताकि देश को आगे ले जा जा सके, और उसी के मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपनी बीटेक की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में S C T M college Kurukshetra.
हाँ जी, पहले बीटेक किया आपने?
हाँ, बीटेक की कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से, और उसमें अच्छे अंकों से पास हुआ।
हाँ जी,
और अब जैसा देश का माहौल है और बीटेक उतनी कामयाब नहीं हो पाई और पाँच छः महीने जॉब की प्राइवेट, लेकिन उससे जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं हुई।
हाँ जी, हाँ जी,
जो हाँ, उसके बाद मैं दिल्ली कोचिंग ली, एक साल के लिए दिल्ली चला गया, वहाँ कोचिंग ली।
यानी आपने फील्ड बदल दिया। हाँ जी।
उसके बाद जब वहाँ पर एक दो पेपर निकल गए तो अपने आप कॉन्फिडेंस आ गया, क्योंकि एक हटके लाइन हो गई थी जो अपनी बीटेक थी और टेक्निकल लाइन थी, और उसके बाद हम सिविल लाइन में जाने की मतलब जाना ही मतलब उसके लिए सोचना ही बहुत बड़ी बात हो जाती है।
जी जी। बिल्कुल। हाँ जी।
तो जैसे वहाँ से स्टार्टिंग किया, मतलब उसमें सारा सारा सिलेबस ही चेंज हो जाता है। जो बीटेक में था वो टेक्निकल सिलेबस था, उसके बाद जो हमारा वो सिविल सर्विसेज के और जो अपना एसएससी का सिलेबस है वो अलग पैटर्न का होता है।
बिल्कुल। अलग है, अलग। यानी कि फील्ड चेंज होने से तो सिलेबस भी चेंज हो गया और वो अलग सिस्टम हो गया ना।
हाँ हाँ, तो उसके अडॉप्ट करना थोड़ा दिक्कत आई उसमें स्टार्टिंग में, क्योंकि सारा सारा पैटर्न ही चेंज हो गया था।
हाँ जी। जी जी।
तो लेकिन थोड़ी मेहनत वहाँ पर और ज़्यादा करनी पड़ी। और आजकल इतना कंपटीशन है कि कहीं पर भी टिकना बहुत मुश्किल है आज के आज के टाइम में।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
कहीं पे भी कोई से भी वैकेंसी के लिए आप अगर अप्लाई करते हैं तो वहाँ लाखों करोड़ों में अप्लाई करते हैं और उसमें क्लियर करने वाले भी बहुत होते हैं।
हाँ, कंपटीशन ज़्यादा हो गया।
और आजकल जो दिल्ली जैसे शहरों में माहौल हो रखा है कंपटीशन का, वो वहाँ पर अपनी ही अलग ही लाइफ जी रहे हैं वो। तो उस वहाँ एक साल तक लगातार मेहनत की। उसके बाद यहाँ हमारे स्टेट के जो एग्ज़ाम थे वो साथ साथ क्लियर होते गए। उसके बाद मतलब हौसला नहीं टूटने दिया कि एक और उसके साथ साथ ये था भी कि फैमिली सपोर्ट अच्छा रहा स्टार्टिंग से लेके आखिर तक का, तो वो सबसे बड़ा मैटर करा।
जी जी। तो आपके दिमाग में क्या था, मतलब क्या बनना था आपको, क्या उद्देश्य लेके चले थे आप?
क्योंकि उद्देश्य ये था कि एसएससी के अंदर एक अच्छा पोजीशन लेनी थी और एसएससी के थ्रू जो डायरेक्ट वैकेंसी होती है कि यही मोटिव था कि कहीं ना कहीं अभी स्टार्टिंग था तो कोई बी ग्रेड जो अपनी बी ग्रेड की जॉब होती है वो अच्छे लेवल की जॉब मिल जाए।
जी जी। हाँ जी। जी जी।
क्योंकि एक अनएम्प्लॉयड पर्सन जब लगातार इतने सालों तक मेहनत, इतनी मेहनत करने के बाद भी जब वो कहीं नहीं टिक पाता मार्केट में, हाँ, तो हौसला टूटने लग जाता है।
बिल्कुल। और डीमोरलाइज हो जाता है। बिल्कुल।
उसके बाद जब वहाँ दिल्ली कोचिंग करते रहे, उसके बाद यहाँ स्टेट का एग्ज़ाम भी निकल गया।
हाँ जी।
हाँ, पहले सबसे पहले हरियाणा पटवारी से स्टार्ट हुआ, लेकिन वहाँ न, हाँ, और भी मतलब ये पर्टिकुलर नहीं था कि एक ही उसके लिए था।
यानी आपने और भी एग्जाम दिए?
उस टाइम पे बेरोज़गारी एक ऐसा जरिया हो जाता है कि उस टाइम आपको ये होता है कि कोई ना कोई एक जॉब मिल जाए तो उससे वो आपकी सीढ़ी बन जाएगी वो, और दूसरी जॉब लेने के लिए वो सहायक रहती है।
मतलब मतलब देसी भाषा में पैर फंसाने वाली बात होगी।
हाँ, वो पैर फंसाने के लिए बड़े धक्के खाए, लेकिन वही था, अब स्टेट की जॉब थी तो इंटरव्यू होना था, तो इंटरव्यू में नहीं टिक पाए क्योंकि नंबर तो अच्छे थे लेकिन वहाँ इंटरव्यू में, हाँ इंटरव्यू अभी इंटरव्यू ख़त्म हुए हैं, लेकिन उस टाइम भी इंटरव्यू ख़त्म हो गए थे, लेकिन स्टेट में तब भी जारी रहे, पता नहीं क्या कारण था इनका।
बिल्कुल। हाँ, पहले इंटरव्यू होता था, अब तो नहीं इंटरव्यू।
उसके बाद फिर बैंकिंग की भी साथ ही साथ पेपर दे रहे थे, बैंक के भी हो रहे थे क्लियर, तो मतलब लगातार अपना हौसला बनाए रखा। और अभी 2017 2016 में यही एसएससी के थ्रू सीपीओ एग्ज़ाम लेती है एसएससी, जो सब इंस्पेक्टर्स के लिए होता है, सीएपीएफ और दिल्ली पुलिस के, हाँ दिल्ली पुलिस और सब इंस्पेक्टर के लिए।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ, एस एस सी कंडक्ट करती है। जी।
तो उसके अंदर भी पिछले अटैम्प्ट दिया था, तो उसमें अच्छे नंबर थे प्री में, लेकिन उसमें फिजिकल नहीं हो पाया था, फिजिकल में रह गया था उसमें।
अच्छा। जी।
तो दोबारा फिर इसी के लिए तैयारी की, फिजिकल की तैयारी की, वहाँ चंडीगढ़ स्पेशल गया मैं, चंडीगढ़ से वहाँ पंजाब यूनिवर्सिटी में स्पेशल ग्राउंड किया लगातार, तो उससे फिजिकल बढ़िया हो गया।
हाँ जी। हम्म।
तो दोबारा जब एग्ज़ाम हुआ, एग्ज़ाम फिर भी क्लियर हो गया, प्री था, उसके बाद मेंस था, बाद में फिजिकल होना था, तो फिजिकल अच्छा बढ़िया रहा, फिजिकल हो गया दोबारा।
जी।
तो ऐसे ही आगे बढ़ता रहा। और बाद में अभी जो पिछ 2017 के थ्रू जो ये S S C C P O का था, उसमें मेरे को ये S S S I sub inspector की और I T B P में पोस्ट मिली है।
हाँ जी। तो क्या आपके दिमाग में था कि आपको ये पोस्ट मिलेगी?
नहीं, स्टार्टिंग में नहीं था, जिस टाइम पे तैयारी करने गए थे तो उसी की तरह की कहीं पैर फंसाना था, वही बात। लेकिन ये था कि बेरोज़गारी से कहीं ना कहीं एक जॉब मिल जाए, उसके बाद और तैयारियां करनी है।
हाँ बस। तो हरियाणा पुलिस में भी तो आपने वो किया था ना?
हाँ, लेकिन हरियाणा पुलिस का सब क्लियर था, लेकिन वो अभी इन्होंने सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया लागू कर दिया, उसके प्री भी हो गए, उसमें जो पेपर था वो क्लियर हो गया था, फिजिकल देखा है वो भी क्लियर था, लेकिन जो अभी उसमें सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अंदर जो उन्होंने पाँच नंबर का डिस्ट्रीब्यूशन किया था, वो पाँच नंबर नहीं मिल पाए, जबकि मैं उसके लिए एलिजिबल था।
हाँ जी, हाँ जी।
तो अभी वो भी कोर्ट में विचाराधीन है मामला, हाँ कोर्ट केस है उसके ऊपर, तो अभी होप है कि वो भी जॉब लगी जाएगी।
कोर्ट में डाल रखे आपने। तो आपने इतनी मेहनत की और यहाँ तक पहुँचे, तो आपका क्या उद्देश्य है अब यहाँ?
अभी उद्देश्य तो ये है कि पहले जो जॉब सेटिस्फेक्शन थी, वो जॉब सेटिस्फेक्शन बंदे को कभी भी नहीं रखनी चाहिए किसी भी जॉब पे। अगर आप कहते हैं कि आईएएस की जॉब तक चले जाओ, तो वहाँ पर भी आपको जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ संतुष्टि होगी वहाँ बंदा आगे बढ़ना छोड़ देता है।
हाँ, संतुष्ट, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि अभी इस जॉब पर भी हम लगातार अभी पढ़ाई कर रहे थे, ट्रेनिंग के दौरान भी एक साल की ट्रेनिंग की है, उसमें भी पढ़ाई की है स्टार्ट साथ ही साथ।
जी।
और अभी ये है कि थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता था क्योंकि फिजिकल ज़्यादा होता था, तो दिन में टाइम नहीं दे पाते थे पढ़ाई के लिए।
तो आपने कहाँ से ये प्रेरणा मिली, कहाँ से इंस्पायरेशन मिली?
सबसे बड़ी इंस्पायरेशन तो मेरे दादाजी थे, बख्तावर सिंह, जो खुद आईएनए में थे, आज़ाद हिंद फौज में उन्होंने सेवा दी।
हाँ जी, हाँ जी। इनके दादाजी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की फौज में थे। हमारे यहाँ देखिए राइट साइड में ये फ़ोटो लगी हुई है, ये इनकी प्रेरणा का स्रोत इनके दादाजी हैं।
इनसे प्रेरणा मिली थी। ये भारतीय जो I N A Indian जो आर्मी थी, Indian National Army Netaji ने बनाई थी, वहाँ ये सिपाही थे।
Indian National Army, Azad Hind Fauj.
उसमें स्वतंत्रता सेनानी नीचे लिखा हुआ है। हाँ जी,
तो सबसे बड़ी वही थे, उन्होंने लगातार मतलब घर में भी ऐसा ही माहौल बना के रखा कि बैठने देते थे, कोई ना कोई काम करता रहो।
हाँ जी,
उनको अच्छा ही लगता था कोई बैठा मिले कोई भी।
हाँ हाँ, फौजी तो ऐसा ही मतलब अनुशासन पर ही ध्यान रखते।
हाँ हाँ, तो अनुशासन प्रिय थे और ये था कि उन्होंने मतलब सपोर्ट भी उनकी तरफ से बहुत मिला हमारे को कि इस
अच्छा जी, बहुत से ऐसे युवा हैं जैसे एचएससी या एसएससी का टेस्ट दिया और उसमें रह जाते हैं, फिर डिमोरलाइज हो जाते हैं, तो उत्सा- उत्साहित हो जाते हैं, बे- बस अब क्या करेंगे, हम्म, छोड़ दें इसको।
हम्म,
तो उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
हम्म। नहीं, यही कहना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि आजकल जो कंपटीशन है कट थ्रोट है, मतलब हार्ड कंपटीशन है जो आजकल जो मार्केट में चला हुआ है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी,
और आप इतने पैसे लगाते हो, कहीं ना कहीं कम कोचिंग भी लेता है बंदा, क्योंकि आजकल सिलेबस आउट ऑफ बॉक्स आ रहा है, कहीं मतलब सोच ही नहीं सकते कि वहाँ से कोई क्वेश्चन आएगा।
हाँ जी, जी जी,
तो कम- जो कंपटीशन है वो ज़्यादा ही तेज तक वो हो रखा है।
हाँ, एग्जाम में मिस्टेक हो जाते हैं।
तो हाँ, तो कई बार बंदा क्या करता है कि मेरे साथ भी हुआ कि मैंने फेस किया है, कई एग्जाम ऐसे थे जो मैं बिल्कुल आ- आराम से जो हाई लेवल के एग्जाम थे, आईबी का एग्जाम था वो भी मेरा क्लियर हो गया था।
अच्छा जी जी, बिल्कुल बिल्कुल,
वो क्या होता था कि रात को नींदें नहीं आती थी जब पेपर होते थे, और जब पेपर होना होता नर्वसनेस ज़्यादा रहती थी पेपर में।
हाँ बिल्कुल भाई, होगा नहीं होगा।
जो क्वेश्चन आपको आते हैं वो भी बंदा गलत करके आता है उसमें, और क्या पता कुछ और डाला है उसका आंसर।
हाँ ये सही बात है, बिल्कुल,
तो सबसे बड़ा यही था कि अपना मोटिवेशन लेवल इतना हाई रखें कि छोटी मोटी अगर गलतियाँ होती भी हैं, अगर मतलब कोई आपको असफलता हाथ लगती है तो उससे घबराना नहीं है।
हाँ जी,
सबसे बड़ी बात यही है।
बिल्कुल बिल्कुल,
अगर आज आप घबरा जाओगे तो आपका भविष्य आगे ऐसे ही लटक जाएगा। सबसे अगर आप लगातार एक, अगर मान लिया आपका एक पेपर क्लियर नहीं हुआ तो आगे आपके लिए दुनिया भर के पेपर हैं, एक नहीं है आजकल।
हाँ तो ज़रूरी नहीं है एक रास्ता होगा।
हाँ, ऑल इंडिया लेवल पर बहुत सारी वैकेंसियाँ निकलती रहती हैं। और सबसे बड़ा तो जब बंदा दिल से हारता है तब हारता है।
बिल्कुल बिल्कुल,
जब स- बंदा अपना मेहनत करता रहेगा तो मेहनत का कोई अल्टरनेट नहीं है आज के टाइम में।
जी जी,
और कहते हैं कि चलो जुगाड़ होते हैं, जुगाड़ होते हैं, लेकिन इतने भी जुगाड़ नहीं होते कि सारी वैकेंसियाँ वो फिल कर लेंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यानी मेहनत तो करनी पड़ेगी।
हाँ, मेहनत का कोई दूसरा अल्टरनेट नहीं है, मेहनत करनी ही पड़ेगी।
तो आपके परिवार में और क्या खेती खाती करते हैं या और कुछ?
हाँ, पापा खेती बाड़ी करते हैं, मतलब परिवार ही सारा खेती के ऊपर निर्भर था आज तक। और यही था कि हमें भी अच्छा पढ़ाया लिखाया, पर- परिवार की तरफ से पूरा सपोर्ट मिला।
नहीं, दादाजी के बाद आप सर्विस पे हुए अभी?
हाँ, मेरे परिवार में दूसरी सर्विस आई है, जो जो पहले दादाजी थे, और उनसे हमें फाइनेंशियली और सोशली दोनों सपोर्ट मिली।
हाँ
और जब मतलब उनका यही कहना था कि आप अगर आप लगातार मेहनत करोगे तो उस उसका कोई आपको हरा नहीं सकता किसी भी तरीके से।
तो इसके अलावा और क्या कुछ मनोरंजन जैसे कैसे कुछ करते हो थोड़ा बहुत अपने आप फ्रेश रिफ्रेश करने के लिए?
अभी तो बेसिक ट्रेनिंग कंप्लीट करके आया हूँ मैं। हमारी आईटीबीपी की जो सेंट्रल ट्रेनिंग कॉलेज है अलवर में।
शादी शुदी के बारे में कोई विचार?
नहीं, अभी शादी के बारे में कोई विचार नहीं है। अभी तो ये है कि अभी फाइनेंशियली स्टेबल हो गए हैं, तो आगे अभी जब तक अपनी हाई जहाँ तक का विचार है, जहाँ तक सोच है, वहाँ तक अगर बंदे को जो जॉब सेटिस्फेक्शन ना हो तो आगे बढ़ता ही रहना चाहिए।
हाँ। हाँ जी। और सेट होने के बाद।
हाँ सेट हाँ सेट होने के बाद तो अलग ही रहता है।
तो आप हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप तो ये थे अजय जी जो डायरेक्ट सब इंस्पेक्टर के पद पर भर्ती हुए हैं।
Thank you.
तो हम युवाओं को कहना चाहते हैं कि इस तरह से अगर आ, कहीं आप असफल हो जाते हैं तो आप हतोत्साहित मत होइए, डिमोरलाइज मत होइए, क्योंकि सहसवार ही गिरते हैं मैदान जंग में, वो क्या खाक लड़ेंगे जो घुटनों के बल चलते हैं। युवा बने सितारे कार्यक्रम में आज बस इतना ही। आगे फिर एक स्टार के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दें। धन्यवाद, नमस्कार। देखो।